हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं लेकर आई हूँ शेयर करने के लिए आप सभी के साथ में आलू से बनने वाला एक इजी सिंपल स्नैक रेसिपी, जिसे आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही आसान है और मज़ेदार सा लगता है। तो इसे बनाने के लिए ना चार आलू ले लिया मैंने, मीडियम लार्ज साइज़ का है, अगर इससे कम भी है तो चलेगा। बस इसे हमें क्या करना है ना, ग्रेट कर लेना है, थोड़ा पतला जूलियन जैसा ग्रेट करना है, इसीलिए मैंने लार्ज आलू का इस्तेमाल करा है। और देखें इसे मैंने ना पानी में ही डायरेक्ट किया है, जिससे इसका जो स्टार्च है वो इसमें निकल जाए और ये काले नहीं पड़े और अच्छे से वॉश भी हो जाएंगे। तो इसे ना इस तरह से भिगो कर पहले तो रख दें और अब हाथों से निचोड़ निचोड़ कर फिर से आपको पानी में इसे डालना है और डालकर लगातार छोड़ देना है चार पाँच मिनट तक, जब तक इस रेसिपी की जो आगे हमें तैयारी है ना वो कर लेनी है। जब तक आलू यहाँ पे भिगो कर रख दे रही हूँ मैं और आगे मैं ना चिकन ले रही हूँ। फ्रिज में चिकन थे तो मैंने सोचा चिकन और आलू से कुछ बनाते हैं स्नैक, जो कि बहुत ही चटपटा भी लगेगा और अच्छा भी लगेगा। तो इसके लिए मैंने ना चिकन लिया हुआ है और चिकन को बिल्कुल छोटा छोटा सा बारीक बारीक काट लिया है। अब चिकन में कुछ मसाले डालने हैं, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लेमन जूस डाल रही हूँ। तो मैंने एक पूरा लेमन यहाँ पे स्क्वीज़ कर दिया है और इसी के साथ मैं इसमें दो tablespoon ginger garlic paste add करूँगी और नींबू और लहसुन अदरक के साथ में चिकन को पाँच दस मिनट के लिए मैरिनेट कर कर रखते हैं, जिससे टेंडर हो जाएगा ये और इसमें फ्लेवर काफ़ी अच्छे से जा पाएगा जो भी हम मसाले डालेंगे। तो पाँच दस मिनट बाद में इसमें मिर्च पाउडर डालनी है वन टीस्पून, काली मिर्चों का पाउडर हाफ़ टी स्पून और टू टी स्पून हमें इसमें ज़ीरा पाउडर डालना है और वन एंड हाफ़ टी स्पून हमें इसमें डालना है धनिया पाउडर, साथ ही इसमें हमें हल्दी पाउडर भी डालना है और टेस्ट के हिसाब का नमक जाएगा इसमें। ये सारे जो मसाले हैं इसको बहुत अच्छा फ्लेवर देंगे, इसीलिए जब थोड़े मैरिनेट हो जाए ना तब डालिएगा। इसी के साथ इसमें आपको डालना होगा चाट मसाला वन टेबल स्पून और साथ ही आपको वन टीस्पून गरम मसाला डालना है। ये जो गरम मसाला है थोड़ा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर का है, इसलिए मैंने कम डाला है क्योंकि ये घर का मेरा होममेड खुशबूदार मसाला है फ्रेंड्स। इसकी रेसिपी भी मैंने आपको दी है, आप चाहे तो चेक कर सकते हैं। इस मसाले को बना कर आप महीनों रख सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। बस एयर टाइट कंटेनर में आपको रखना होगा और किसी भी रेसिपीज़ में यूज़ करेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। चिकन पे मसाले लगाने के बाद में हमें इसमें बाइंडिंग एजेंट डालना होगा, जिसके लिए मैंने वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर और वन टेबल स्पून बेसन लिया हुआ है, यानी कि ग्राम फ्लावर। और अब इसे अच्छे से मिला दे रही हूँ और इस तरह से इसे हमें ढक देना है और आगे की तैयारी कर लेनी है जब तक ये भी थोड़ा मैरिनेट हो जाएगा, टेंडर हो जाएगा। तो अब जो हमारा आलू हमने पानी में भिगो कर रखा था ना, वो आलू ले लेना है और उसे ना हाथों पे रख कर अच्छे से निचोड़ कर ज़्यादा से ज़्यादा पानी निकाल लेना है, जिससे इसमें कम से कम पानी रहे और इस तरह का ड्राई हो जाए। अब इसमें हमें नमक डालना है। नमक मैंने हाफ़ टी स्पून डाली है, टेस्ट के हिसाब का नमक रखना होगा। और अगर ये प्रोसेस आप पहले कर देंगे ना फ्रेंड्स, तो नमक पानी छोड़ देता है तो आलू पूरा गीला हो जाएगा। इसीलिए जब आपको पकौड़े तैयार करने हैं ना तब आप ये काम कीजिएगा। और इसी के साथ इसमें चिली फ्लेक्स डालिए, मैंने वन टेबल स्पून चिली फ्लेक्स डाला है। और इसी के साथ इसमें अच्छा फ्लेवर देने के लिए मैं ना थोड़ा सा बाइंड भी आ जाएगा और फ्लेवर भी आ जाएगा, तो मैंने फोर टी स्पून डाली है बेसन। और इसी के साथ मैं इसमें डालूँगी कॉर्नफ्लावर दो टेबल स्पून।
तो बस इसी तरह से हमें ये चीज़ें इसमें डाल देनी है और डालकर अच्छे से मिला लेना है। बहुत ही हल्के फुल्के मसाले से हमें इसमें डालने हैं, ज़्यादा मसाला नहीं डालना है और इसी से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, आलू का अपना फ्लेवर लगेगा और बहुत ही क्रिस्पी करारा सा स्नैक बनता है। तो अगर आप हर बार चिकन का पकौड़ा एक ही तरह से खा खा कर बोर हो गए तो कुछ अलग तरह का, नए तरह का पकौड़ा है, एक बार आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अभी तो फ्रेंड्स बारिश का मौसम चल ही रहा है, बस आप एक बार इस तरह से बना कर देखिए, ये पकौड़ा बहुत अच्छा लगेगा। देखिए ये पूरा ना मिल गया है और जैसे जैसे थोड़ा टाइम लगेगा ना वैसे वैसे ये ढीला होता जाएगा। और तो आपको क्या करना, फटाफट से पकौड़े बनाकर तैयार कर लेने हैं। तो चिकन मैरिनेट हो चुका है ना, बस एक एक लेना है और आलू के बीच में डालकर आलू से कवर करना है और बिल्कुल गोल गोल जैसा बना लेना है और इधर तेल गरम करते रहना होगा। मीडियम फ्लेम पे बस ऑयल गरम कर लें और डालते जाएँ एक कर कर। तो बस इसी तरह से सारे के सारे आप फटाफट बनाते जाएं और इधर आपको ऑयल गरम करते रखना होगा और बस डालते जाना है। फ्लेम याद रखें, बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पे इसे नहीं फ्राई करना है, वरना बहुत ही जल्दी कलर आ जाएगा और अंदर से चिकन कच्चा रह जाएगा। तो मीडियम हॉट ऑयल में डालिएगा और उसके बाद में सेटल होने दीजिए, एक दो मिनट वेट कीजिए, फिर आपको फ्लेम हाई करनी है और लगातार इसे फ्राई करना है। मीडियम फ्लेम पे दो तीन मिनट हो जाता है तो फिर हाई फ्लेम पे हमें दो तीन मिनट और इसे फ्राई कर लेना जब तक कलर नहीं आता और आलू जो है ना बिल्कुल क्रिस्पी करारा क्रंची हो जाता है और बहुत अच्छा सा चिप्स वाला टेस्ट भी आता है इसमें। तो एक अलग तरह का चिकन का पकौड़ा है फ्रेंड्स आलू के साथ में, एक बार आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सारे हमें इसी तरह से बना लेने हैं, मज़ेदार ज़बरदस्त चटपटा तो है ही है, साथ ही क्रिस्पी बहुत लगता है और केचप के साथ में आप सिंपली इसे सर्व कर सकते हैं या इसे चाय टाइम पर भी सर्व कर सकते हैं। तो एक बार आप भी इस तरह का नए तरह का चिकन पकौड़ा बनाकर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। कैसी लगी रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा। इसी तरह की और भी अलग-अलग तरह की चिकन पकौड़ा की रेसिपी मैंने डाली है, तो अगर आपको देखनी है फ्रेंड्स तो जाकर चैनल विजिट ज़रूर कीजिएगा, वहाँ पे कुछ अच्छा नहीं आपको ज़रूर मिलेगा, जो कि उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगा और आप होपफुली आप उसे ट्राई भी करेंगे। तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लग रही है लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह की और भी नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर मैं फिर आपको मिलूंगी। तब तक अपना अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआ में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.